सबसे पहले मैं अपने तीप्रा मौथा वॉरियर्स, YTF वॉरियर्स, TWF बुमा गॉदल वॉरियर्स, TCF और TISF वॉरियर्स को हमबाई बोलना चाहता हूँ, आपने हमें सपोर्ट किया और आज एक छोटा सची कॉन पार्टी आज क्रुप्रा में सेकंड लाजिस पार्टी बनके आ चुका है लेकिन मैंने और एक चीज नोटिस किया है, कि एलेक्शिन के बाद हमारे बहुत लीडर्स लोग घर में बैठे हैं, उनको मालूम नहीं क्या करना चाहिए बुबागरा का माइंड में क्या है, आज आपको बुबागरा ख्लेली बोल रहा है आने वाले एक मेहने के अंदर अगर तला में हम दो दिन का प्लेरी सेशन, नैशनल एग्जेक्टिव सेशन हम लोग करेंगे और उस टाइम पार्टी को नीचे से उपर तब हम बदलेंगे और नया जान दालेंगे हम सब जानते हैं कि जब तक हमें हमारा Constitutional Solution for Greater Tepra Land नहीं मिलता है हमें हमारा भविश्य, हमारा तीप्रासा का भविश्य खत्रे में है आज भाशा खत्रे में है, आज भविश्य खत्रे में है, आज आइडेंटिटी खत्रे में है, आज हमारा जमीन खत्रे में है आज हमें अगर कुछ मिलना है Government of India से तो हमें एक आवाज में बात करना पड़ेगा चुप बैठने से कुछ नहीं मिलेगा इसके लिए मैं पार्टी को बूट लेवल से, ब्लोक लेवल से, डिस्ट्रिक लेवल से, सेंट्रल लेवल से और कॉर कमिटी से बदल के नया जान देना चाहता हूं मैं देखना चाहता हूं कि ये एक मेहने के अंदर आप लोग क्या काम कर रहे हैं इसके लिए मैं अपने block presidents, booth presidents, district presidents, MDCs, EMs, MLAs, सब leaders को बोलना चाहता हूँ कि अपने area में आप अगले एक मेहने के अंदर program कीजे, joining कराईए और party को strong कीजे गाउं में जहां में पानी का problem है वहां में जाकर help कीजे लेकिन अपने आपको ground में लाईए ये मेरा strict order है आपको, आपको बनाया है हमारे टीप्रसाने आपको बनाया है हमारा टीप्रसान का vote में और आपका duty बनता है कि आने वाले दिन में आप अपने दोफा के साथ खड़े रहे ना कि नेता बनकर आराम से बैठे जो लोग सब जोनल चेर्मेंस है जो लोग जो लोग जोनल चेर्मेंस है आपको ये जगा आज मिला है कि आप अपने दोफा के लिए काम करें ये contract गिरी का जगा नहीं है तो मैं देखना चाहता हूँ कि आप एक simple वर्गर बनके काम कीजे आने वाले एक महने में तिप्रा मौथा पूरा पार्टी को change करेगा जमीन से उपर तक restructure करेगा जो लोग काम करेंगे जो इसने काम किया है वो पार्टी में उनको जगा मिलेगा लेकिन जिसको post मिलकर वो कुछ नहीं कर रहा है जिसने दुसरे पार्टी को help किया है उनको identify करके पार्टी से मुक्त किया जाएगा ये मैं आपको clearly बोल रहा हूँ क्योंकि आने वाले धनपूर election में आने वाले लोग सबा election में तिप्रा मौथा को क्या strategy लेना चाहिए ये हमको decide करना है पार्टी में क्या नया जान दालना चाहिए ये हमें decide करना है अगर तला के primary session में हम हर constituency से 40-50 लोगों को लाने की कोशिश करेंगी इसके लिए मैं अपने MLA's, EM's, Block President, District President जो इस area के leaders है उनको meeting रखकर आप लोग list हमें दीजे दो दिन तक उनका खाना, पीना, रहना का खर्चा मैं देखूँगा लेकिन तीप्रा मौथा को एक ऐसा party बनना है जो अपने देश के लिए, अपने दोफा के लिए fight करेगा ना कि तीप्रा मौथा को दूसरे party ये सा बनना है जो election जीते के बाद चुप बैट जाता है जो सिर्फ election के टाइम भाशन देता है और तब बैट जाते हैं, मैं फिर से अपने MLA's, Block President, District President, Central Committee Members, Core Committee Members सब को, Zonal Chairman, Sub-Zonal Chairman, सब को बोलना चाहता हूं कि आप अपने area में चाहिए, constituency में चाहिए, meeting रखिए और हर constituency से minimum 30 से पचास लोग, TWF, YTF, टिप्रा मौथा, TCF, बुरुई बदॉल, TISF, सबसे मैं membership मैं चाहता हूं कि वो लोग इस first national executive जो अगरतला में होगा, उसमें attend करें हजार हो, 1200 हो, मुझे परवा नहीं है, लेकिन उनको आना चाहिए, और उनको अपना दिल का बात रखना चाहिए, और मैं भी अपना दिल का बात उस दिन रखूँगा I wish all of you all, आप सब को, मैं आपको प्यार करता हूँ और आपको एक ही बात बोलना चाहता हूँ, हमारा काम खतम नहीं हुआ है, हमारा movement खतम नहीं हुआ है, जब तक constitutional solution, हमारा greater TIPRADAN हमको नहीं मिलता है, हम लोग चुप नहीं बैठेंगे, आराम से नहीं बैठेंगे जाइये जाइये और गर्व से कहिए that we are proud to be TIPRASAR, जाइये और गर्व से कहिए कि ये party दूसरे party से अलग है, जाइये और ये party को अंदर से बदलिये, क्योंकि ये power आपके पास है, ये party आपका है, ये party जाती का है और ये जाती को अगर हमें उठाना है तो हमें नेक्स जेनरेशन हमारा भविश्य के बारे चिंता करना पड़ेगा और ये तबी होगा जो हमारा थांसा रहेगा बेलाई नोहांबाई खुलूंखा